नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बताने चाहता हूं कि यहाँ पे जो हमने सोचा भी नहीं था, वो चीज़ देखने को मिल रही है। Final rate hike, final rate hike आपको देखने को मिल सकता है इस साल का, क्योंकि फेड ने ये सोचा ही नहीं था, कभी एक्सपेक्टेशन ही नहीं की थी कि इन्फ्लेशन का डेटा बढ़ के आ जाएगा। हाँ, आपने सही सुना, अमेरिका का मार्केट जो इतने 4 दिन से लगातार मोमेंटम में था, क्रैश हो चुका है, क्योंकि यहाँ पे पूरी तरीके से जो इन्फ्लेशन का डेटा आया वो पूरी तरीके से नेक्स्ट टू लेवल के आया। और इसमें अगर आप देखेंगे बहुत ही हॉट देखने को मिल रहा है इन्फ्लेशन, जिससे देखेगा काफ़ी ज़्यादा असर पड़ा है। तो आप देख रहे हैं कि फेड का कहना ये है हमारी क्रेडिबिलिटी को असर पड़ जाएगा अगर हम 3.7 देखिएगा टारगेट को क्या नहीं करते हैं। वहीं पर अगर आप देखेंगे तो पूरी तरीके से जो डेटा है अनएक्सपेक्टेड आ गया, यानी डेटा एक्सपेक्टेशन ही नहीं की गई थी कि इस तरीके का डेटा आ चुका है। लेकिन इसके बाद एक मेजर सेक्टर लेगार्ड्स रहेगा। अब आपको ये कंफर्मेशन के साथ मैं बता रहा हूं कि एक जो सबसे बड़ा निफ्टी का सपोर्टर है, एक सेक्टर जो नंबर 2 पे सपोर्ट करता है, जो नंबर 2 पे सपोर्ट करता है निफ्टी को, वो पूरी तरीके से अब मार्केट को पार्टिसिपेट नहीं करेगा तेजी में। तो आप देखेंगे जो डेटा आ रहा है वो कैसे जुलाई से आ रहा है, जुलाई का डेटा, फिर अगस्त का डेटा और फिर सितंबर का डेटा। सितंबर का डेटा किसी ने नहीं सोचा था कि बढ़ के आएगा अमेरिका में। और आपको पता है फेड मिनट 11 तारीख को आपको देखने को मिले थे और इसमें यही बात कही गई थी कि एक अनदर रेट हाइक आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन सबको ये पता था कि ऐसा अभी इतनी जल्दी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी अच्छा डेटा इन्फ्लेशन का आने वाला है। बट the thing is, जो डेटा आया है उसने सबको चौंका डाला है। डेटा में बहुत बड़ा जंप देखने को मिला है और जैसे ही डेटा में जंप देखने को मिला है तो यूएस इन्फ्लेशन डेटा के बाद आपको पता है कि जब यूएस में यहाँ पे डेटा अच्छा आता है तो इसका मतलब होता है फेड रेट हाइक के लिए जाएगा, फेड और कंट्रोल मेजर्स लाएगा जो कि बॉन्ड मार्केट को देखेगा काफ़ी ज़्यादा वो देंगे, एक इंकरेजमेंट देंगे। लेकिन इसी के साथ साथ सबसे बड़ी बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ IT stocks के लिए बहुत बुरी खबर है। और मैं आपको ये भी दिखाना चाहता हूं कि निफ्टी 50 के लिए जो ये डेटा आ गया यूएस इन्फ्लेशन का, वो कितना निगेटिव है।
वो इतना निगेटिव है क्योंकि आपको पता है कि IT के स्टॉक के मतलब जो परफॉर्मेंस है वो आपको देखने को नहीं मिलेगी। IT number 2 पे सपोर्ट करता है 13% के साथ, यानी 13% के साथ देखिएगा नंबर 2 पे सपोर्ट करता है। ऑलरेडी आपको पता है जो थर्ड नंबर का ऑयल एंड गैस है वो सपोर्ट नहीं कर रहा है, क्योंकि क्रूड ऑयल के प्राइसेस एकदम देखिएगा अप हैं, विनफॉल टैक्स एकदम अप है, तो इन दोनों सेक्टर को सपोर्ट नहीं मिल रहा। तो ये दोनों सेक्टर आपको सपोर्ट नहीं दे रहे हैं। रिलायंस का आपका बेहतरीन एग्जांपल आपको देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में जब ये डेटा आ गया तो इस डेटा के बाद अगर आप देखेंगे तो बहुत सारी चीजें, इन्फोसिस का स्टॉक कल ADR 7% crash हुआ है। और आपको ये पता होना चाहिए ये लगातार दूसरी या तीसरी बार है जब क्वार्टर रिजल्ट आने के बाद इस तरीके से IT stock crash हो रहे हैं। तो ये चीज सबसे बड़ी है कि ऑलरेडी अभी रिजल्ट अच्छे आए नहीं है और इन्फ्लेशन का डेटा अमेरिका में अच्छा आ नहीं रहा, तो यहाँ पे और ज़्यादा बोरोइंग कॉस्ट बढ़ती है अगर, तो ये IT sector के लिए काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग होने वाला है, काफ़ी ज़्यादा इनके मार्जिन पे इंपैक्ट होने वाला है। यही कमेंट्री इन्फोसिस ने दी है। तो इसका मतलब IT से आप उम्मीद मत रखना इस क्वार्टर में भी कि वो निफ्टी को उठाने में आपका सहयोग करेगा, चाहे वो देखिएगा HCL take हो, चाहे वो देखिएगा आपका बेसिकली इन्फोसिस हो। तो रेवेन्यू आउटलुक इन्होंने देखिएगा बहुत ज़्यादा परसेंटेज से घटा दिया है कि हमें लग रहा है कि हम उतना रेवेन्यू अचीव नहीं कर पाएंगे, तो इनको कुछ ना कुछ अमेरिका में, वेस्टर्न नेशंस में देखने को मिल रहा होगा। तो आप समझ सकते हैं जो कंपनियां खुद आके बोल रही हैं कि हम कॉन्फिडेंट नहीं है कि हम इतना रेवेन्यू बना पाएंगे, तो आप समझ सकते हैं कि वो सेक्टर का क्या हालत हो रही होगी। तो ये चीज़ पूरी तरीके से IT sector के लिए अच्छी नहीं है कि इन्फ्लेशन का डेटा और बढ़ रहा है, क्योंकि इन्फ्लेशन और बढ़ना मतलब बोरिंग कॉस्ट का और बढ़ना, जो कि IT stocks tolerate नहीं कर सकते हैं। तो मंडे को भी IT stocks देखेगा या फिर नेक्स्ट वीक भी IT stocks आपको परफॉर्म करते हुए देखने को मिलेंगे। IT stocks से थोड़ी दूरी बना के रखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.